नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा IT stocks के बारे में, जहां पे काफी सारे लोग इन स्टॉक्स पे बियरिश नेगेटिव होते हुए दिखे। आज वो एक आउट परफॉर्मर के रूप में सामने आए हैं। शायद काफी सारे लोग इसे एक बाउंस बैक शॉर्ट कवरिंग समझ रहे होंगे, बट मैं आपको बता दूं ना ये बाउंस बैक था ना ये एक शॉर्ट कवरिंग था। यहाँ केवल और केवल जो हुआ है वो जो हुआ है वो मैं आपको बताऊं तो ये जो रुपए की वीकनेस है, जो डॉलर मजबूत होता हुआ दिख रहा है, उसकी वजह से आज आपको ये IT stocks में पॉजिटिव रिएक्शन देखने को मिला। एंड फाइनली अब मुझे दोबारा से आपसे यही कहना है कि IT stocks में बने रहिए, खरीदते रहिए। दोस्तों इसके पीछे के काफी सारे रीजंस हैं। देखिए आप सभी को पता होगा, जो हमारे रेगुलर व्यूअर हैं स्पेशली उन्हें तो कंफर्म होगा ही होगा कि मैं कंटिन्यू इन स्टॉक्स पे बाय रिकमेंडेशन देता आया हूं। और अब जो ये लेवल्स आ गए हैं ना, ये आपके लिए मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी ये लेवल्स ऐसे लेवल हैं शायद ही आप यहाँ पे बिकवाली करके पैसा बना पाओगे। यानी कि देखिए आप कैश में बाइंग कर रखी है, अभी आपका लॉस हो रहा है, आप यहाँ बेच के सोचो कि नीचे आएगा और मैं तब खरीदूंगा, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलत सोच हो सकती है। अब America की तरफ से जो ये डॉलर, डॉलर की जो कीमत बढ़ रही है, उसकी वजह से ये जो माल बाहर विदेश में बेचते हैं उससे इनके आय ज़्यादा आएगी, जिसकी वजह से इन्हें कहीं ना कहीं प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिख सकता है। इसी के चलते इन स्टॉक्स में आज के सेशन में आपको अच्छा मूव दिखा और आगे भी ऐसा ही रहेगा, ऐसा मैं कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं। अब दोस्तों थर्टीन्थ अक्टूबर को है IT stocks के लिए एक सबसे बड़ा दिन। अभी तक जितने इवेंट्स थे वो हो चुके हैं, लेकिन अब थर्टीन्थ अक्टूबर को आपको IT stocks में नजर रखनी है। क्यों? क्योंकि थर्टीन्थ अक्टूबर को इन्फोसिस अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट्स पेश करने वाली है। कैसे रिजल्ट्स रहते हैं, कैसी गाइडेंस रहती है, ये सब देखना होगा हमें। एंड उसके बाद हम IT stocks में कहीं ना कहीं फ्रेश मूव देखेंगे एक अपसाइड के लिए, या फिर और यहां से भी गिरावट बढ़ती हुई दिखती है, क्या होता है। अकॉर्डिंग टू मी मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि अब यहां से जो गिरावट है, जो डाउन साइड है, वो बहुत ही लिमिटेड रह गई है, क्योंकि मार्केट मेरे हिसाब से सब कुछ प्राइस्ड इन कर चुका है। चलिए दोस्तों मैं आप सभी के साथ बात करूंगा TCS, Infosys, Wipro, HCL Tech और टेक महिंद्रा पे। इन स्टॉक्स में से अगर आपके पास पोजीशन है तो क्या करनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं TCS के बारे में। 3000 के आसपास स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ दिखा है। आज 2926 का लो लगाया है स्टॉक ने। स्टॉक के चार्ट्स के अकॉर्डिंग स्टॉक वीक ही है, बट अगर आप मेरे से पूछें क्या करना चाहिए तो इन लेवल्स पे भारत की सबसे बड़ी IT company, globally second largest IT company, इस स्टॉक को इन लेवल्स पे बेचने का मतलब ही नहीं बनता। कुछ रीजंस मैं आपको दूं तो मैं बहुत बार दे चुका हूं, शायद आप लोग जो रेगुलर हैं वो भी थक गए होंगे सुन सुन के, एंड जो बिगिनर्स हैं उनके लिए मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। ये स्टॉक ऐसा स्टॉक है जिस पे रिटेल इन्वेस्टर का पार्टिसिपेशन बिल्कुल ना के बराबर है और सारा का सारा माल बड़े हाथों में है, तो डरने घबराने वाली बात है ही नहीं। केवल 5.84% का स्टेक है जो आप मेरे जैसे लोगों के पास है, बाकी सब माल बड़े लोगों के पास है, तो आप डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं। सेकंड स्टॉक है इन्फोसिस। अगर इन्फोसिस की बात करें तो दोस्तों आज के सेशन में 1% तक की तेजी बनी है स्टॉक में। 1355 का आज 52 वीक लो लगाया है स्टॉक ने, जिसके बाद ऊपर बंद हुआ है। मेरे हिसाब से मुझे लगता है जो गिरावट थी वो यहीं कहीं रुकनी चाहिए। 1330, 1350, 1300, इससे नीचे जाता नहीं दिख सकता। अब आप यहाँ से अगर 4-5% की और डाउन साइड लेके चलते हैं तो मेरे हिसाब से आपकी रिस्क बिल्कुल कैप्ड है, <clears throat> इससे ज़्यादा कुछ दिखता नहीं है नीचे की तरफ। लेकिन ऊपर में साढ़े सत्रह सौ, सत्रह सौ, उन्नीस सौ, दो हज़ार, इक्कीस सौ, बाईस सौ सब खुला हुआ है। मेरे हिसाब से यहाँ से 24 महीने में स्टॉक 2200 से प्लस लेवल्स दिखा सकता है, प्लस आपके लिए एक बोनस भी दे सकता है। कंपनी कंटिन्यू बोनस देती है अपने शेयर होल्डर्स को, कंटिन्यू बायबैक भी करती है। हालांकि बायबैक ज़्यादातर इस कंपनी का जो होता है वो ओपन मार्केट से होता है, जिसकी ज़्यादा वैल्यू नहीं होती है, लेकिन करती है, ये एक आपके लिए मैं बता दूं। तो ये स्टॉक भी कहीं ना कहीं आपके रडार पे रहना चाहिए, बहुत ही अच्छे लेवल्स पे आके डेफिनेटली खरीदारी करने के मौके हैं। <clears throat> बात करें अगर एच सी एल टेक की, तो ये स्टॉक तो अभी इसने जो पहले लो लगाए थे वो लो ब्रेक ही नहीं करे हैं कहीं ना कहीं। तो इस स्टॉक की बात करूं तो यहाँ पे आपको मैंने बाय रिकमेंडेशन भी दिया है शॉर्ट टर्म के लिए 880 के स्टॉप लॉस से, जहाँ पे मेरा nine nine forty two nine sixty का टारगेट है। अभी भी आपसे यही कहूँगा बने रहें, ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। 4% के समथिंग की डिविडेंड यील्ड है स्टॉक की, एंड अभी 4.47% की डिविडेंड यील्ड दिखा रहा है। तो डेफिनेटली होल्ड एंड बाय वाला स्टॉक है, बहुत सस्ता हो गया आईटी में, लार्ज कैप आईटी में सबसे सस्ता यही है अकॉर्डिंग टू इट्स पीई, लगभग 17 के पीई पे मिलता है। अब बात करें विप्रो की, तो दोस्तों विप्रो 18 के पीई पे मिलता है, एक सौ उन्नीस रुपए की बुक वैल्यू है, तीन सौ चौरानवे रुपए पे मिल रहा है, तो इससे सस्ता आपको क्या ही मिलेगा। टेक महिंद्रा की बात करें तो एल आई सी अपना स्टेक बढ़ा रही है, सब कुछ अच्छा है, फिर भी अगर आपको डर लग रहा है तो फिर मेरे हिसाब से आपके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता। बट हाँ, जिसके पास है, मेरे हिसाब से सिंपल मैं कहूँगा बने रहें, खरीदते रहें बस। तो ये मेरी पूरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.